आज चार दर्स दोहजार चोबिस को क्लास 12 का पुलिटीकल साइंस एससे वन अर्दवार्सिक पर इच्छा था जिसका अंसर आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ चैनल पर पहली बार हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर ले और आप लोगों का कितना स्कोर आया कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सिखते हैं और अंसर की मिला लेते पुलिटिकल साइंस 40 objective question आपका आया था तो सबसे पहला जो question आया था वो था पहला गुट निर्पेश आंदोलन कब हुआ था तो ये जो आपका है गुट निर्पेश आंदोलन 1961 को हुआ था दूसरा question है आपका 1949 में नाटों में कितने देश समलित थें तो उसमें आपका समलित जो था वो बारा देश था तो दूसरा का यहां भी हो जाएगा तीसरा है आपका परमानु आप्रसार संधी पर किस वर्स्त हस्ताक्षर हुए थे तो यह आपका सही अंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा 1968 चौथा नमबर है सीत यूद काल में सोबिय संग द्वारा कौन सा सैनि गुट बनाया गया था तो सैनि गुट जो बनाया गया था वो था वार्षा पैक्ट तो यहां चौथा का डी हो जाएगा पाँच्वा नमबर है आपका क्यूबा मिसाइल संग कट किस वर्स उत्पन हुआ था तो यह हुआ था 1962 में पाँच्वा का ए हो जाएगा छट्था नमबर है सोविय संग का उत्राधिकारी किस देश को स्विकार किया गया तो स्विकार जो किया गया था वो था रूस को तो यहां छट्था का भी हो जाएगा सात्वा नमबर जो है वो कह रहा है आपका question बरलीन की दिवार कब गिराई गई तो बरलीन की जो दिवार है वो गिराया गया था आपका 1989 नाइटीन हंडेड एटीन नाइन में आठ नमबर है आपका question ग्लास नोस्ट और पेरे अस्तोई का किस ने प्रस्तूत किया था तो यह जो प्रस्तूत किया था वो था गोर्वत चेयो नौमा नमबर है आपका सौक थेरेपी को कब अपनाया गया तो सौक थेरेपी जो है वो नसम नब्बे में अपनाया गया था यहाँ पर आपका A हो जाएगा दसमा है आपका निम्न में से कौन सा जोड़ा सुलेमित नहीं है देखें यहां नहीं है सो पूछा जा रहा तो यह correct है आपका यह भी correct है तो आपका नाटो यह नाटो तो है अमरीका का तो इसमें आपका D जो है वो नहीं हो जाएगा तो यहां D दस्मा का D correct answer हो जाएगा इगारा है आपका अमरीका अमरीकी वर्चस्व का कारण है तो उसकी science सकती उसकी धशात्मक सकती उसकी सांदस्तिन्यों है इसलिए इसका answer हो जागा D इन में से सभी बारा नमबर जो question कह रहा है कि Soviet संग और अमरीका ने परमानु अपरसार संदी NPT पर कब हस्ताक्षर किया था तो यह जो किया था 1963 में किया था तो बारा का C हो जाएगा तेरा नमबर है भारत ने परमानु उर्जा विभाग का गठन कब किया था तो परमानु उर्जा विभाग का गठन जो है वो किया था इसमें तो answer नहीं दिया हुआ है ऐसे यह गठन किया था 3 अगस्त तीन अगस्त उनेसो चौवन को तीन अगस्त उनेसो चौवन इसका correct answer है लेकिन इसमें सही answer तो नहीं दिया हुआ है तो आस पास में यदि हम लोग मारते हैं तो उनेसो पचास को मार सकते हैं या उनेसो अन्ठानवे यह दोनों में से कोई correct होगा मलब जैसा option दिय यहां तो answer सही नहीं दिया है तो 1994 में इसका गठन किया गया था तीन अगस्त 1994 तो इसको देख लिजेगा बच्चो चौदा नंबर पर हम लोग बढ़ते हैं खुले द्वार की नीती को किसने अपनाया तो खुले द्वार की नीती को चीन ने अपनाया था तो चौदा का B हो जाएगा 16 नंबर को हम लोग देख लेते हैं जो फे ब्रांश टीटो किस देश के नेता थे तो यह आपके जो थे वो था यूगोसलाविया का तो यहां पर B हो जाएगा 17 नंबर जो कोस्चन है वो कह रहा है 1996 में तालिबान ने किस देश पर अपना सासन अस्थापित किया तो यह हो जाएगा अफगानिस्तान 17 का सी हो जाएगा 18 नंबर है भारत और चीन के बीच दोकलाम विवाद कब हुआ था तो यह हुआ था 2017 को तो यहां पर आपका B हो जाएगा 17 नंबर को देखते हम लोग एक मेखला एक मार्ग किस देश की नीती है तो यह है आपका चीन की नीती तो यहां पर आपका 19 का D हो जाएगा 20 नमबर है आपका एसिया का वा कौन सा देश है जो अकेले G8 का सदस्य है तो वो है आपका जपान तो यहाँ पर आपका 20 का C हो जाएगा 21 नमबर कोश्चन है दच्छेस का मुख्याले कहां इस्तित है तो दच्छेस का जो मुख्याले वो काठमांडू में इस्तित है तो यहाँ C हो जाएगा 22 नमबर है आपका किसने पच्छमी पाकिस्तान के विरुद संघर्स का नेत्रित तो किया था तो यहाँ हो जागा सेख मुईदिन रहमान मुजिबू सेख मुजिबू रहमान 23 नमबर है आपका सिमला समझाओता किन देशों के बीच हुआ था तो यह हुआ था आपका भारत पाकिस्तान के बीच 24 नमबर है आपका मुहरी नदी सीमा विवाद किन देशों से संबंदित है तो यह संबंदित है भारत और बांगला देश 25 नमबर है आपका नियंतरन रेखा LOC किन दो देशों के बीच की सीमा रेखा मानी जाती है तो ये माना जाता है भारत पाकिस्तान 26 नमबर है भारत के पर्थम उप परधान मंत्री कौन थे तो उप परधान मंत्री थे आपका सरदार बललभाई पटेल 27 नमबर है राजपूर्ण गठन अधिनियम का पारित हुआ तो ये आपका हुआ था 1956 को 28 नमबर है आपका किस राजितिक दल ने 1957 में केरल में अपनी सरकार बनाई थी तो ये बनाया था भारतिय कॉम्मिनिस्ट पार्टी ने आजाद भारत के पहले सिच्छा मंत्री कौन थे तो मौलाना अबुल कलाम आजाद दी नमबर हो जाएगा मौलाना अबुल कलाम आजाद तीस नमबर है आपका कोश्चन M.S. स्वामी नाथन का संबन किस क्रांती से है तो ये आपका हरित क्रांती से है जो 1966-67 के बीज भारत में हुआ था और गेहू के छेतर में ये ज़्यादा पैदवार बढ़ गया था विश्व में इसके जनक जो है वो नौरलोंग बौरलोंग को माना जाता है 31 नमबर है आपका भारत ने अपने आर्थिक विकास ले किस मौडल को चूना था तो भारत जो है वो सामाजवादी मौडल को चूना था 32 नमबर है कौन सी रेखा भारत वा बांगलादेश के बीच सीमा निधारित करती है तो वो है रेड क्लिप लाइन भारत वा चीन के बीच पंसिल समझोते पर किस वर्स हस्ताक्षर किये गए थे तो उनैस सो चूवन को 34 है किस पडोसी देश के साथ भारत ने उनैस सो बासट में यूद लड़ा था तो वो है आपका चीन देशी रियासतों के सासकों को दिया जाने वाला प्रीवी पर्स किस वर्स समाप्त कर दिया गया था तो ये समाप्त कर दिया गया था 37 नमबर है 1979 में विभाजन के दौरान कॉंग्रेस के अध्यच कौन थे तो कॉंग्रेस के अध्यच थे के काम राज 38 नमबर है आपका 14 बैंकों का राष्टिय करन किस वर्स हुआ था तो ये हुआ था 1969 को 49 नमबर कोश्चन है भारतिय जन्ता पार्टी के पर्थम अध्यच कौन थे तो अटल बिहारी बाज पे 49 का B हो जाएगा और लास्ट कोश्चन आपका जै जवान जै किसान जै विग्यान का नारा किस ने दिया था तो ये दिया था आपका अटल बिहारी बाज पेंने 40 का C हो जाएगा तो बच्चो आप लोगों ने कितना स्कोर किया कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा मिलते हैं नेक्ट विडियो साथ जै हिन जै भारत